नमस्कार, Toppers Club IS Academy में सभी चाच चात्राओं का स्वागत है, आप हैं मेरे साथ, एक महत्पूर प्रस्ण को डिसक्स करने के लिए, पिछले बारे प्रस्ण में भी मैंने आपरादिक न्याय पडाली से सम्मंदित प्रस्ण दिया था, और इस बार जो मैं डिजैन किया है, वो य कीजिए, चुकि मुझे लगता है कि यहां से किसन पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने इसे आपके लिए तयार किया है, देखिए, जब भी प्रसंद देखें, तो उसे तोड़ना सीखिए, भारत की आपरादिक न्याय पडाली से सम्मंदित प्रमुक चुनोतियों का उल्ले कीजिए, मता सीधा की पॉइंट है, चुनोतियों की बारे ही पूछा है, लेकर आप थोड़ा बहुत आपरादिक न्याय पडाली के बारे में दे सकते हैं, और सम्मंदित जो कोट केसे हैं, सुप्रीम कोट के या किसी अन्य न्याले के इसाई कोट है, उनके अगर कोई आद समादान करने के लिए महतपूर है, लेकिन ये विबिन चुनोतियों का सामना कर रही है, जो इसके प्रहावी कार्यानवन में बादा डालती है, इन चुनोतियों के कान नके वर नया प्रक्रिया में देरी होती है, बलकि नयाय की गुरवता भी प्रहावित होती है, इन समस्य पर कर देना है इससे क्या है आपकी जो भासा सैली है वो अन चात्रों से अलग होगी और सब अपना अलग करेंगे तो फिर एक रूपता नहीं रहेगी ठीक है यह करना भी चाहिए अब मैंन बॉडी में आए तो सीधर हम चुरौतियों के बारे में बात करेंगे हेडिंग डाल में एक थोड़ा से दोसिये है कि यहां पर केस की संक्या बहुत जादा हो गई है और जो ट्राइल इतने होते रहते हैं इससे नियाए पाने में बहुत समय लग जाता है तो पहला जो आप पहेडिंग है वो है लंबित मामले और नियाए में देरी लंबित मामलों की विसाल स णर对 Gemой लाये यह निया क्यतक रहें पेदा करती हैं जो पड़ाल बना देती है और अगर बलंबित मामला समय पर नियाएर प्तान कर सकने की पड़ाली की विफलता कोई दरसाता है कोई है अगर मामला जो लेठ है यह पड़ाली को क्या असफली करता है और इसमें जो इंग्ल जिस्टिस की या निया पलगा की बात आए तो यह इनका कोडेशन बहुत महत्रकूर है कि बिलंबित नियाए नियाए से बंचिना की समान है जिस्टिस डिनाइट इसको आप लिखेंगे तो मुझे लगता है कि आपका जो आंसर है वह अच्छा माना जाएगा कुल करके इस पॉइंट का मतलब यह है कि बिलंबित नियाय जो है या नियाय मेश जो देरी है उसका एक नकार तक पहलू भी है जो कि केस की संग्याह होने से उसकी पढाली जो हमारे बाद जो मात्याद जो तकनिकी है जगांग ईसको धारन मैक्ते हुए हमारे जो केसेस हैं म अगर आप सोचिए 5.02 करोड को नियाए देने में कितना समय लगेगा तो हमारी नैपलका की सामनी चुनोती भी है कि इन केसों को कैसे मिटायज आए जजों की संक्या बढ़ा ही जाए उधा के लिए मैं बात कर लेता हूं कि बरेली का एक मामला था और वहां के जो फास्ट्रे के लिए जो एक वर्स की समय सीमा से लवच चारगुना अधिक है इस तरह की देरी सीग्र सुनवाई के अधिकार यान राइट तू इस्पिरिट ट्राइल जिससे सर्भोचे नैले ने अब ये केस बहुत मोड़न है एनस सहनी बनाम भारसंग मामले में अरुच्छे 21 के तहत मूल अधिकार के रूम में मानता दी थी उसका भी उलंगन है मतलब सीधा सीधा कहा गया कि जो राइट टू स्पिरिट ट्राइल सीग्र सुनवाई का भी क्या है आपका अधिकार है और सुप्री कोर्ने से कोशट भी किया है इसका बुल्ले कर देंगे अब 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 अपर को जल्दी मिप्टा सके यहां पर करते हैं में सम्भा 2 या 23 तक अगर इस ती को देखा जाए तो भारत में प्रत मिलियन जन संक्या पर केवर 21 नियादी सुप्लत है अब आप तो यह इतने केस है और जजों संक्या को इंगित नहीं करती है बलकि इसका तात्वर के नियादी आप जानी है ना कितना वह काम करता रहेगा इसलिए वह भी तोड़ा मिश्कील है जल्दवाजी निर्ग कर लेते हैं अदेनस्त न्याय पालका में 35 परसेंट और ऊच न्याय लयों में पद रिखते हैं यानि अदेनस्त न्याय पालका में अगर देखा जाय तो 35 परसेंट और उच्छने अले में तो काफी बद रिखता है। प्रकास सिंग बनाम भारत संग 2006 के मामले में नैपाल का के दौरा अनिमिशन कारे को विधी एमम बिवस्ता संबंदी कर्टब्यों से अलग करने का आदिश दिया गया था। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। 2021 में आपने देखा होगा कि लंगीम प्यूर खीरी इंसा मामला जबता हो टौनी मिस्रा था और उसने किसानों को अपनी थार गाड़ी से कुचल दिया था। उसके प्राणमिक जच में देरी होई। अब देरी क्यों ही। क्योंकि वह मंत्री का लगाता है जो भी हो। मतलब सीथी कहने का मतलब है पुलिस पर राजनीती का द्राब था। और साथ केंद में मंत्री भी था। तो राजनीती करण की भीयश से भी हमारे जो नेड़े हैं यानि पुलिस की जच है वो प्राज़त हो जाती है। भारती राजनीती में एक खराब तब तब यह भी है। यह राजनीती करण बिस्वक जाच को कम्योड करता है विसिसकर उन मामलों में जिन में प्रभाव साथी बिक्ती सललंगन हो। अब आपना लगा लिजे। नेने पतल लिया आते हैं पुना में एक लड़के ने दारू के निशे में कुचल डाला एक गुत्ती को और उसकी सारी जात रिपोट बल दी। और उसमें माके एक जुज़स थे उसने एक निवंद लिख करके बच्चे को छोड़ दिया। यह बहुत गलत संदेश गया था समें। दुती प्रसासरिक सुधार आयोग की अगर में बात करूं। तो दुती प्रसासरिक सुधार आयोग ने पाया ताके पुलिस जनता संबंद असंतोस जनक इस्तिती में हैं क्योंकि लोग पुलिस को भष्ट अकुशल राजनीतिक रूप से पचपात पूर और अनुत बनाने की निर्देश के बाद यूद बास्तिक इसके उलट है। बारत की जेलों में 75% से अधिक क्यादी बिचारा दहीने हैं। जबकि जेल अपनी क्यादी से ज्यादा क्यादियों को रखे हुए हैं यानि वो 130 प्रतिसत अधिभोग यानि ओकुपेंसी के इस्तर पर संच जालित है। यूए पीए या गयर कानूनी के इस्तर अधिनियम जैसे कुछ कानूनों के तहत साथ प्रिस्त करने का जो जुम्मिदारी है वो आरोपी पर ही डाल दी जाती है। जिससे जमानत का मुद्दा और जटिल हो जाता है। यहान हिस्सा की मामले में लेंगे पूरव प्रिता को दोस्त देने वाली भासा के प्रोकी निंदा की ती। इसके बाद भी एक बलातका प्रिता के रातकालिन कारे के बारे में करनाटक उच्चे नहले के नियाजिस की टिपड़ी से उजागर हुआ कि लेंगिक पूरवागरे लगातार व्यात हैं जो यहान हिंसा की म निड़े में देरी आएगी और हो सकता है कि वो निड़े पचपातपूर भी हो जाए पुराना जेल मैनुवल है और मानसिक स्वास्त आप देखिये जेल मैनुवल 2016 की में बात करना हूं मोरल है मानसिक स्वास्त सिवाओं को अनिवार बनाया गया था समयं 1382 जेलों में अमानवी इसती मामले में सरोच नेले ने केदियों में ब्यात्तमासिक बीमारी का उच दर पर ध्यान भी दिया था जो कि अतितिक भीडवाल तक देखवाल के अड़ाओं के कहां और भी बढ़ गई थी मतलब भीड में या जब कैप्शिट से जादा केदी रह हैं तो उनका प्रणाव उनके मस्तिक्स पर भी पढ़ता है उधार के लिए 2022 तक महराश्च राज्य में ब्यारिस जार पांसो सबस्तर कैदी थे लेकिर उनकी देखवाल के लिए केवल एक मुलोच गित्सक और दो मुलोच बग्यान की मौजू थे पुलिस सिकायद प्राध करना की इस्ठापना का निर्देश दिया है द्या रगना बहुत महत्पूर है हालांकि अद्गांस राज्यों ने या तो PCA की इस्ठापना नहीं किया या उन्हें सक्तिहीन बना रखा है इससे पुलिस दंदमुक्ती यानि पुलिस इंप्यूनिटी है उसकी इस्थी बनी ह मानवादिकार उनलंगन कावई मामला से बनता है भारत की आप्रातिक न्याय प्राली पर प्राहरासत में यातना या न्यायत्तर जो हत्या है जो एक्ष्टर जूडिसियल किलिंग है जूटी के प्तारियां है और अधर निरोत के जो आरूप लगों के लगते रहें यानि मा इस ह्यासत में मोतों के 175 मामले सामने आये हैं निसकस की देखे जाए तो भारत की आप्रातिक न्याय प्राली कई महत्पूर्ट चुनोतियों का सामना कर रही है जिनके समादार के लिए समख्र और संग्रित प्रासों की आवशक्ता है न्याले में लंबित मामलों की संक्या क बनाया जा सकता है अब इन सुधाओं के माद़न से नकेवल न्या प्राली में सुधार होगा बलकि समाज में कानून का सासन भी मजूद होगा जिससे हर नागरिक को न्या की समान और तुरित प्राप्ती सुनश्शित होगी अब इस पर हम यह भी कह सकते हैं कि और प्रयाब्त मात्रा में डॉक्टर इस्थाबित करके इस प्राली को सुधारा जा सकता है साथी समय समय पर ट्रेनिंग पबलिक की जो जाग रुपता है उसको भी बढ़ा करके इस नया प्राली को सुधारा जा सकता है वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में जिरूर बताईएगा और मैंने आपको पहले बता दिया कि हमारा जो PCS का जो GS Paper 2 है वो स्टार्ट हो चुका है मैं इसके लिए क्या करना आपको डालोड करना है Mobile Application Toppers Club IES Academy है GS Paper 2 है ठीक है और Tagam को जोइन करना है तो link कमेंट बॉक्स में description box में दे रखी है जिस चात्रों को जोइन करना है वहाँ से जोइन कर सकते हैं ध्यान रखेगा मैं पहले ही बता दूँ आपको कि मैं कोई पूर रिकॉर्ड करके वीडियो इसमें डालता हूं मतलब पहले मैं परड़ इसमें रिकॉर्ड करके वीडियो डालता हूं ताकि आपके पास इस साल का आप करेंटस डेटा के साथ आंसर यानि जो मॉडल आंसर आपको मिल सके तो आप यह मत समझेगा कि आप जैसी इसमें एंटर करेंगे तो इकटे 500 वीडियो मिल जाएंगे ऐसा नहीं है step by step, unit by unit आपको वीडियो मिलेंगे और वैसे ही आपको नोट्स मिलेंगे ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो है, बहुत बहुत थन्य बाद